तो सिंथेसिस आपको समझ में आ गया क्या हो गया? It is the process of combining two or more than two sentences into one sentence. दो या दो से ज्यादा सेंटेंसेस को एक सेंटेंस में कंबाइन करने के प्रोसेस को सिंथेसिस कहते हैं। सिंथेसिस को समझने के लिए और इसको प्रैक्टिस करने के लिए आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर की अच्छी जानकारी होनी चाहिए, फ्रेजेस, क्लॉजेस, सेंटेंसेस के टाइप्स, जो कि हमें है। तो अब हमें कुछ नहीं करना है, बस सीधे प्रैक्टिस आ जाइए। एक बार मैं आपको समझा देता हूँ किस किस टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं सिंथेसिस में, और फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे सारे बच्चे, हमने लिखा my friend visited me, he invited me to his birthday party. आप देख रहे होंगे दो सेंटेंसेस हैं। ऊपर देखो मैंने आपके लिए हिंट लिख रखा है, इन्फिनिटिव फ्रेजेस। जो मैं आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाऊंगा उनमें ये हिंट्स नहीं होंगे, यहाँ पर हैं कुछ स्टैंडर्ड मेथड्स होते हैं सिंथेसिस के, वो यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। जैसे ऊपर लिखा ना इन्फिनिटिव फ्रेजेस का यूज करके हम दो या दो से ज्यादा सेंटेंसेस को सिंथेसिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने लिखा है my friend visited me, he invited me to his birthday party. तो अब ये दो सेंटेंस हमने पढ़ लिए हैं। अब हमें इन दोनों सेंटेंसेस को कंबाइन करके एक सेंटेंस बना देना है और इन्फिनिटिव का यूज करना है, ठीक है। दूसरा सेंटेंस है the man couldn't solve the problem, it was too difficult for him. कि जो मैन था वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाया, it was too difficult for him, उसके लिए बहुत डिफिकल्ट प्रॉब्लम थी, ठीक। तो हमें क्या करना है, ये दो सेंटेंस है, वो दो सेंटेंसेस है, उन दोनों को कंबाइन करके एक बनाना है, इन दोनों को भी कंबाइन करके एक बनाना है, ठीक है। आइए देखिए कैसे कर सकते हैं इसको। अगर हम देखें तो ऐसे लिख सकते हैं, my friend visited me to invite me to his birthday party. देखा आपने, तो हमने यहाँ पर क्या किया, ये जो हमने लिखा है he invited me to his birthday party, इस पूरे सेंटेंस को, ये पूरा एक सेंटेंस था, हमने इस सेंटेंस को एक इन्फिनिटिव फ्रेज में चेंज किया और ये बन गया हमारा एक वन सेंटेंस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में लिखा the man couldn't solve this sum, it was too difficult for him, ठीक। तो इसमें क्या है, जो बेसिक्स हमने ट्रांसफॉर्मेशन में डिस्कस किए थे ना, वो भी आपको हेल्प करेंगे। तो हमने लिखा the man couldn't solve this sum, कि जो मैन था वो सम को सॉल्व नहीं कर पाया, it was too difficult for him, ये उसके लिए बहुत डिफिकल्ट थी। तो देखो आप इसे कैसे चेंज कर सकते हो, the sum was too difficult for the man to solve.
ठीक है, तो हम इसको ऐसे लिख देंगे, the sum was too difficult for the man to solve. ठीक है, तो ये जो हमने लिखा है ना, the man couldn't solve the sum, इस सेंटेंस को हमने क्या किया कि इन्फिनेटिव फ्रेज में चेंज कर दिया, ये जैसे टू सॉल्व। तो ये जो टू सॉल्व इन्फिनेटिव है पूरा हमने स्टेटमेंट बना दिया, the sum was too difficult for the man. Actually हमने उसको यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है, for the man to solve it. My friend visited me to invite me to his birthday party, exactly ऐसे ही होगा। तो ये जिस ये कॉमन स्ट्रक्चर्स हैं, ये हमने ट्रांसफॉर्मेशन में भी पढ़े थे। तो इस तरीके से हम दो या दो से ज़्यादा सेंटेंसेस को सिंथेसिस करके एक सिंगल सेंटेंस बना सकते हैं। नेक्स्ट में जाइए। नेक्स्ट हमने लिखा he finished his work, he left for his home. दो स्टेटमेंट्स हैं। Second question, you are his friend, you are suppose to help him. और हमें इनको क्या करना है, पार्टिसिपल फ्रेजेस की मदद से सिंथेसिस करना है। मतलब हमें इन्हें एक सेंटेंस बनाना है और पार्टिसिपल फ्रेजेस का यूज करके, पार्टिसिपल फ्रेज आपके present participle, past participle, perfect participle, उनका यूज करके ऐसा हमें करना है। ठीक है, अब देखो आप चेंज करो। एक मिनट बच्चों, ये स्क्रीन पे कोई प्रॉब्लम हो रही है, रिमोट ढूंढ लो। ठीक है, अब हमने लिखा he finished his work, he left for his home, कि उसने अपना होमवर्क फिनिश किया, ठीक है, और फिर उसके बाद अपना घर चला गया, मतलब सॉरी काम उसने अपना पूरा किया और उसके बाद घर चला गया। तो अगर हमें पार्टिसिपल यूज करके इसे करना हो सिंथेसिस, तो हम कैसे कर सकते हैं? Having finished homework, having finished his homework, having finished his homework, ठीक है, he left for his home, he left for his home. ठीक है, तो चूंकि उसने पहले अपना होमवर्क पूरा किया फिर उसके बाद वो घर गया, तो हमने इस सेंटेंस को एक परफेक्ट पार्टिसिपल फ्रेज में चेंज कर दिया। तो हैविंग फिनिश्ड हिज वर्क जो है ये परफेक्ट पार्टिसिपल फ्रेज है, ये कोई क्लॉज नहीं है। ठीक है, तो having finished his homework, homework लिख दिया मैंने, एक मिनट बच्चों, ये हिज वर्क है, गलती से his homework. Having finished his work, Having finished his work, having finished his work, he left for his home. तो हैविंग फिनिश्ड his work जो है ना पार्टिसिपल फ्रेज है, कोई क्लॉज नहीं है, ठीक है। ये आपका बन गया सिंगल सेंटेंस। सिंगल सेंटेंस है, ये ध्यान देना, ये अलग अलग सेंटेंस नहीं रहे। You are his friend, you are suppose to help him. अब हम किससे कह रहे हैं कि भाई तुम उसके दोस्त हो, तो you are suppose to help him, तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए। भाई दोस्त हो तो दोस्त को तो मदद करनी होती है, ठीक है। तो अब हमें इसे पार्टिसिपल बनाना है, तो कैसे लिख देंगे, बीइंग his friend, ठीक है। ऐसा नहीं कि उसका दोस्त होना कंप्लीट हो गया तो हमें हैविंग बीन नहीं लिखना है, ठीक है। यहाँ तो चलो ये पहले काम पूरा हो गया, फिर उसके बाद अपने घर गया, तो ये काम पूरा हो गया, तो हमने इसलिए परफेक्ट पार्टिसिपल लिखा। लेकिन यहाँ तो ऐसा कंप्लीशन का कोई सेंस नहीं है, तो इसको हम क्या लिख देंगे, being his friend, being his friend you are supposed to help him, ठीक है। तो हम पार्टिसिपल्स का यूज करके सेंटेंसेस को सिंथेसिस कर सकते हैं। यू आर his friend जो हमारा सेंटेंस था, इसको हमने एक पार्टिसिपल फ्रेज बना दिया, ठीक। तो हम क्या कर सकते हैं, जब हमें दो या दो से ज़्यादा सेंटेंसेस का सिंथेसिस करना होता है तो हम वहाँ पर पार्टिसिपल फ्रेजेस यूज़ कर सकते हैं, इन्फिनिटिव्स यूज़ कर सकते हैं, इन तरीकों से हम उन्हें सिंथेसिस कर सकते हैं। आगे देखिए, अब हमें सिंथेसिस करना है दिए गए सेंटेंसेस का नाउन फ्रेजेस का यूज करके, नाउन फ्रेजेस का यूज करके, ठीक। दो सेंटेंस एक बार आप लोग पढ़ें। I read a story yesterday, the name of the story was dusk, ठीक है। The lion roared loudly, ठीक है, the lion roared loudly, every one of us clearly heard it. चलो चेंज करो। ये स्टोरी तुम में से किसी ने पढ़ी है डस्क? क्या तुम में से कभी किसी बच्चे ने स्टोरी पढ़ी है डस्क? बिल्कुल बच्चे, एकदम सही है। After finishing his work he left for his home, ये भी सही है। अभी मैं आपको अलग-अलग तरीके बता रहा हूँ ना, तो उसमें एक तरीका ये भी आएगा कि हम प्रेपोजिशनल फ्रेजेज यूज करके भी सिंथेसिस कर सकते हैं। तो जब हमें दो या दो से ज्यादा सेंटेंसेस को, ठीक है, एक सेंटेंस बनाना होता है तो वहां पे अलग-अलग तरीके होते हैं। और ऐसा कोई है, मतलब ऐसा नहीं है कि हम दो सेंटेंसेस को किसी एक ही तरीके से सिंगल सेंटेंस बना सकते हैं, कई तरीकों से बना सकते हैं, ठीक है। दिए गए दो सेंटेंसेस को हम अलग-अलग तरीकों से सिंथेसिस कर सकते हैं। तो ये कॉमन तरीके हैं जो अभी मैं आपको समझा रहा हूँ एग्जांपल्स की मदद से कि आप इन्फिनिटिव्स का यूज कर सकते हो, पार्टिसिपल फ्रेजेस का यूज कर सकते हो, नाउन फ्रेजेस का यूज कर सकते हो, प्रेपोजिशनल फ्रेजेस का यूज कर सकते हो, इवन क्लॉजेस का यूज कर सकते हो। और कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है कि आप एक ही बना दो, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, कि दिए गए दो या दो से ज़्यादा सेंटेंसेस को हम कई तरीकों से सिंथेसिस कर लें, ठीक है। तो ये मत समझना कि जो मैं बता रहा हूँ यही तरीका है, मैं बस केवल आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ कि तरीके क्या-क्या होते हैं, ठीक है। फिर किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन पे हो सकता है एक से ज़्यादा तरीके काम कर जाएं, एक से ज़्यादा तरीकों से हम उसको सिंथेसिस कर लें, ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलो, मैंने एक क्वेश्चन पूछा था तुमसे, <laughs> मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, क्या तुम में से किसी ने ये डस्क स्टोरी पढ़ी है? क्या किसी ने डस्क स्टोरी पढ़ी है? हम हम सिंथेसिस करने के लिए नहीं कह रहे, बस ये स्टोरी का नाम आ गया तो मैं ऐसे तुम लोगों से पूछ रहा हूँ, मतलब तुम में से किसी ने भी अगर पढ़ी हो तो मुझे एक बार कमेंट करके बताओ। द डस्क, डस्क है शायद, द डस्क नहीं, केवल डस्क है स्टोरी का नाम। किसी ने पढ़ी है डस्क स्टोरी? जो मैं पूछ रहा हूँ वो नहीं बता रहे, उधर उधर की बातें बता रहे हो, नहीं पढ़ी है। चलो, one of my favourite stories, जब मैं ये एग्जाम्पल लिख रहा था तो मुझे, मैंने सोचा क्या स्टोरी का नाम लिखूं, ठीक है, तो मुझे यही याद आई सबसे, ठीक है। तो अगर तुम में से किसी ने नहीं पढ़ी है डस्क तो इसको पढ़ना। आ, मेरे हिसाब से ये इसका पीडीएफ अवेलेबल होगा नेट पर, ढूंढना, नहीं तो मैं देखो मिल गया तो मैं शेयर कर दूंगा Telegram Channel पर, लेकिन फिर भी ढूंढना एक बार। डस्क बहुत अच्छी स्टोरी है, ठीक है। आ, ये स्टोरी मैंने बहुत पहले कभी पढ़ी थी, मतलब हो सकता है दस साल ना हो गया, दस तो हो ही गए होंगे, दस तो कम से कम हो गए होंगे एक्चुअली, ठीक है। तो ये स्टोरी मैंने दस साल पहले कभी पढ़ी थी, मतलब दस के बारह हो सकते हैं, तेरह हो सकते हैं, दस से कम तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो ये स्टोरी मैंने पढ़ी डस्क, ठीक है। H H Munro, Hector Hughes, Hughes Munro नाम है राइटर का, पेन नाम है साकी, पेन नेम जो है वो है साकी, वैसे नाम है एच एच मुनरो, ठीक है, और पेन नेम साकी है <clears throat> ऑथर का, ठीक है। साकी की जो कहानियां होती थी, ठीक है, वो ऐसे एंड होती थी कि पढ़ने वाला आदमी सोचता था अभी ये क्या है, लास्ट पैराग्राफ नहीं पढ़ा होता, लास्ट सेंटेंस नहीं पढ़ा होता, तो लास्ट सेंटेंस सब पलट देता है, ठीक है। तो बड़ी अच्छी स्टोरी है, मतलब जिन लोगों को पढ़ना थोड़ा पसंद है उनको मेरा सजेशन है कि वो इसको पढ़ें। पीडीएफ इसका देखिए, पीडीएफ मिल जाएगा नेट पर, सर्च कर लेना, मिल जाएगा। मुझे शायद ऐसा कुछ याद आता है कि मैंने बहुत पहले, ठीक है, शायद Telegram Channel पे शेयर भी करा था, नहीं तो देख लेना नेट पे मिल जाएगा। डस्क बाई साकी ऐसे सर्च करना, ठीक है, तो मिल जाएगा, उसको पढ़ना।
ठीक है। और फिर देखना, मतलब एक बार पढ़ोगे तो, लेकिन एक बार फिर फील करोगे कि कहानी लिखने की क्या कला होती है, ठीक है, कि साकी किस लेवल के मतलब राइटर थे, बहुत गजब। मैंने दो तीन पढ़े हैं टेक्स्ट, मैंने दो तीन पढ़े हैं साकी के, अल्टीमेट, बहुत गजब। चलो तो ये डस्क जो है ना स्टोरी कभी पढ़ना अगर मिल जाए, ठीक है, टाइम निकाल के एंजॉय करोगे, कुल मिला के ये पढ़ोगे तो लगेगा कि हाँ कुछ अच्छा लिटरेचर पढ़ा है जीवन में, ठीक है, अच्छा टाइम दिया। अब देखो हमें क्या करना था, नाउन फ्रेज का यूज करके इनको एक बना देना था। तो आप इसको ऐसे लिख दो, आई रेड अ स्टोरी, ठीक है, आई स्टोरी मत लिखो, जब नाम लिख दोगे साथ में तो द लिखना पड़ेगा। I read the story dusk yesterday, ठीक है, इसको ऑपोजिशन में यहाँ पे लिख दो, मतलब एक मिनट ऐसे, हाँ ऑपोजिशन में लिख दो, कॉमा लगा देना ऊपर, ये सॉरी कॉमा बोल गया हूँ, ये सिंगल इन्वर्टेड मार्क है ना, ये लगा देना, जिससे पता चल जाए कि डस्क का मतलब यहाँ पे भोर नहीं है, डस्क नाम है किसी स्टोरी का, ठीक है, जैसे यहाँ पे लगाए ना ऊपर वैसे। तो इसको लिख दो I read the story dusk yesterday. तो डस्क को हम एज अ नाउन यूज कर लेंगे ऑपोजिशन के केस में, ठीक है, और ये बन गया आपका सिंगल सेंटेंस। नेक्स्ट में आ जाओ, ठीक है, तो इसमें हमने क्या किया, ये जो पूरा स्टेटमेंट है the name of the story was dusk, इसको हटाया, केवल डस्क को हमने नाउन को यूज कर लिया ऑपोजिशन में स्टोरी के साथ में, ठीक है। नेक्स्ट में जाओ, the lion roared loudly, every one of us clearly heard it, ठीक है। अब हमने कहा कि लायन जो था बहुत तेज उसने रोर किया और हमने सबने उसको क्लियरली सुना। अब एक चीज़ बताना, ये जो इट हमने लिखा वो किसके लिए लिखा, ये जो इट लिखा इसको हमने किसके लिए लिखा बताना, इट प्रोनाउन हमने किसके लिए लिखा, जल्दी से बताओ भाई। इट प्रोनाउन लिखा है तो ये किसी न किसी नाउन को रेफर कर रहा होगा, किसे रेफर कर रहा है ये बताओ, कमेंट करना सारे बच्चे। जैसे हमने लिखा every one of us clearly heard it, it का मतलब क्या, it means what, it pronoun है तो किसी न किसी नाउन को रेफर कर रहा होगा, विच नाउन?
roar of lion. ये देखो कुछ बच्चों ने समझा, ठीक है। हाँ, लायन के रोर को, ये लायन को नहीं रेफर कर रहा बेटा, हाँ ये रेफर कर रहा है रोर ऑफ लायन को। अब बच्चा सोचेगा इसमें तो रोर कहीं लिखा ही नहीं, इसमें तो रोड वर्ब लिखी है, ठीक है, नाउन तो रोर लिखा ही नहीं है जिसके लिए हम इट यूज करेंगे, तो अंडरस्टूड है वो, अंडरस्टूड है, ठीक है। हाँ, तो अब इसको, इस इट को हटा के बस आपको यही लिख देना है, ठीक है। आपको कैसे लिख देना है, every one of us clearly heard the lion's loud roar, ठीक है। तो हम इसको ऐसे लिख देंगे। तो ये जो हमने लिखा ना द लायन रोर्ड लाउडली, इस सेंटेंस को हमने क्या किया, द लायंस लाउड रोर एक नाउन फ्रेज में चेंज कर दिया। तो द लायंस लाउड रोर जो है ना, ये नाउन फ्रेज है जो इस हर्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट है। हाँ, तो हम लिखेंगे every one of us clearly heard the lion's loud roar, ठीक है। तो जो लायन का लाउड रोर था, दहाड़ थी उसकी जो तेज, उसको हम सबने क्लियरली सुना, ये इसका मतलब, ठीक है। अगला देखिए, synthesis of sentences using prepositional phrases. हम प्रेपोजिशनल फ्रेजेस की मदद से भी सिंथेसिस कर सकते हैं। जैसे कुछ एग्जांपल्स लिखे, इनको हम सिंथेसिस करते हैं प्रेपोजिशन की मदद से, ठीक है। जैसे हमने पहला लिखा मोहन वॉज एलिजिबल, कि मोहन जो था वो एलिजिबल था, ठीक है। He still couldn't get the job, लेकिन फिर भी बेचारे को जॉब नहीं मिली। कंट्रास्ट, ये एलिजिबल है फिर क्यों जॉब नहीं मिली, तो contrasting situation. The man kidnapped two kids, man ने दो बच्चों को किडनैप कर लिया, ठीक है, अपहरण कर लिया। The court sent him to jail, court ने उसको जेल भेज दिया। चलो अब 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 आपको क्या करना है, प्रेपोजिशनल, ऊपर डायरेक्शन दिया गया उस हिसाब से करना है चेंज, तो प्रेपोजिशन का यूज करना है, तो आ जाओ करते हैं। डेस्पाइट बीइंग एलिजिबल, कंट्रास्ट के लिए प्रेपोजिशन डेस्पाइट यूज क्या करो, despite being eligible Mohan couldn't, still अब लिखने की जरूरत नहीं, ठीक है। Despite being eligible Mohan couldn't get the job, Mohan couldn't get the job, तो ऐसे लिख दो। तो हमने क्या किया, ये जो मोहन वॉज एलिजिबल स्टेटमेंट था ना, इसको एक प्रेपोजिशनल फ्रेज में चेंज कर दिया, डिस्पाइट बीइंग एलिजिबल। ये डिस्पाइट प्रेपोजिशन हो गई, बीइंग एलिजिबल जो जेरेंड है वो इसका ऑब्जेक्ट हो गया।
हाँ, despite being eligible Mohan couldn't get the job. ये हो गया हमारा तरीका। नेक्स्ट में जाइए। नेक्स्ट में हमने लिखा the man kidnap two kids, the court sent him to jail. Court ने उसको जेल भेज दिया। देखो, the court sent the man to jail, the court sent the man to jail. Why, क्यों भेज दिया? रीजन ये लिखा, the man kidnap two kids, क्योंकि उसने दो बच्चों को किडनैप किया था। ठीक है, तो आंसर हो गया for kidnapping, for kidnapping two kids, for kidnapping two kids. तो ये जो हमारा स्टेटमेंट था, ये जो सेंटेंस था the man kidnap two kids, इसको हमने एक प्रेपोजिशनल फ्रेज में चेंज कर दिया। रीजन है, क्योंकि किडनैप करना किड्स को क्या है, रीजन है। ठीक है, तो रीजन के लिए हमें कंजंक्ट प्रेपोजिशन यूज करनी पड़ती है फॉर, तो आप फॉर यूज कर लो, ऐसे लिख दो the court sent the man to jail. अच्छा ध्यान देना, जब हम ये हिम हटा रहे हैं ना, मतलब जब हम इसको मेन क्लॉज बनाएंगे तो हिम जो प्रोनाउन है, जिस नाउन के लिए यूज हो रहा है, हम उस नाउन को इसकी जगह लिख देंगे। हम ये नहीं लिखेंगे the court sent him to jail, हम लिखेंगे the court sent the man to jail, क्योंकि ये हिम यूज हुआ मैन के लिए, मैन हमने पहले मेंशन कर रखा था। अब हम पहले मेंशन कर रहे हैं इस सेंटेंस को, तो हम क्या करेंगे, इस प्रोनाउन को नाउन से रिप्लेस करेंगे। ये हो गया।